हेलो गुड मॉर्निंग मैं टॉक्टर दिनिश कुमार एसोसीट प्रोफेसर श्कूल ओप एजुकेशन उत्राखन ओपन इन्वेस्टि आज आपका मैं इस्टूडियो में मुझे को आमत्रित किया मैं आपका धन्यवाद आता करता हूं आज स्टूडियो में हमको केरिट्स सिस्टेम इन इंडिया इ Rings विसयं को बिद्धृति से बारता करनी है किरें इंडिया यह क्या है यह अब ही हमारे देश में New Education Policies 2020 जो है बनाई गई है जो पूरे देश में जो लागू हो चुकी है जिसको इंप्लिमेंट सभी विशुधलों ने शबी कालेज ने अपने यहां पर कर दिया जो हाइर एक रेडिट सिस्टम विवस्ता की गई है एवी सी अब यह एवी सी क्या है क्रेडिक बेंक डेडिट इसकी हमको क्यों जरुवत है कrob कीज़र लेना है तो पास में जो है आधार पर वो अपना विश्ताले में प्रिविश ले पाएगा अब credit system होता क्या है? जिसे पहले assessment होता था, assessment के आधार पर बच्चों का मुल्यांकन किया जाता था, उस मुल्यांकन के आधार पर हम उस बच्चे का जो है एक result घोसित करते थे, परिक्षा परणाम घोसित करते थे, उसी प्रकार से academic bank credit system ये विश्दाले इस्तर पर जो है बना गया, उस credit में विध्यारती को अपना एक जो पूरे समिष्टर का credit होता है, उस credit को उसमें उसको कलट करना है, और उसके आधार पर यदि वह विध्यारती, छे महीने में उसको जो है 20 credit का जो है एक credit होता है, उसको complete करना है, उसके बाद उसको 20 credit और करना है, जब वो 40 credit मना जाएगा, बहुत से विध्यारती इस तरीके होते हैं कि वो अपनी आगी की परिक्षा जो है पढ़ाई नहीं करना चाहते हैं, हो सकता है वो किसी जॉब में हो, हो सकता है उनकी पारिवालिक इस्तितिव, हो सकता है वो आगे किसी उनको जॉब लग रहा है, टक्निकल ए ये विश्वधाले के द्वारा उसको प्रतान के जाता है, यदिवा विध्यारती आगे पढ़ना चाहता है, तो उसको पुनहें फिर समिष्टर वाई सिस्टम में, फिर उसको 20 क्रेटि करना पड़ेगा, फिर अगले 6 मेने में, 4 क्रेटि में उसको जो है, 80 क्रेटि जो है, उसको गेन करना पड़ेगा, यदिवा विध्यारती दो वर्स के बाद, अथार चार शेमिष्टर के बाद, कहीं अन्य शिक्षा प्रतान प्राप्त करने जाना चाहता है, तो उसको हम एक डिप्लोमा शार्टिफिकेट दे करके, उसके अंदर इतना इश्किल हो जाएगा, जो हमारी New Education Policy बनाए गई है, इस New Education Policy में यह बहुत इसपष्ट है कि प्रतीक बच्चे को कौशल शिक्षा प्रतान कीजिए, हमारे मानने प्रतान मंत्री जी ने जो है इश्किल एजुकेशन पर बात की गई है, सुरोजगार की बात कर रहे हैं, रोजगार की बात कर रहे है अतात ऐसा नहीं है कि जो हमारी डिगरी है, वो केवल हमको सरकारी नौपरी प्रतान के लिए दी जा रहे हैं, बलकि अब New Education Policy में इस प्रकार के शिक्षा प्रतान कीजिए, बच्चा जो है अपने पढ़ाई के साथ साथ, वो ऐसा Education ले, ऐसा कौशल विकास करे, ऐसी Education प्रत साथ कैसे, जिससे कि वो जॉब प्राप कर सके, तो यह Academic Bank Credit System में आरहम की गई है, अब यह Academic Bank Credit System जो है, यह बनाया किसने है, तो यह जो है एक संस्था है, जिसको हम बोलेंगे National Academic Deposition, Depository, NAD, तो यह NAD क्या है, NAD is the backbone of the ABC, ABC enables students to register, जैसे कि आपने देखावा कि इसमें जो है, Students, प्रति एक Students को जो है, अपना Academic Bank Credit जो है, उसको बनाना है, उसको खाता बनाना है, जिस प्रकार से हमारे Bank में जो है, हमारा खाता होगा, होता है, हम उसमें LinkedIn करते हैं, तो उसी प्रकार से विध्धारती को भी ही अपना Academic Bank Credit बनाना होगा, उस Bank Credit के आधार पर जो उसने Credit गेन किये हैं यह गेन जो हैं के अधाय पर उसके खाते में जुड़ते चले जाएंगे और यह प्रतेक विध्यारती को जो इसको कमपसरी करना होगा दूसरा यह है कि अकेडमिक बैंक क् डेडिट की हमको क्यों जरुवत है अमने देखा उगा कि जैसे आफ फिंशाबी और और जो प्रतेके यो अपणा उसका जो पैत्रक युनिवस्टी में उसको 50 % क्रेडिट परण करना आबस्क ए सकमें उसके बाद जो दूसरी सच्रिय है तो 50% course उसको अपने जो पेत्रक जो युनिविस्टी है वहां से प्राप्त करना जरूरी है 30% जो है बागी दूसरी युनिविस्टी वहां से उसको कमपसरी यह उसको करना है तो यह क्रेडिट सिस्टम है जिसमें जो है उसको अपना जो है क्रेडिट को जो है तैयार करना है और यह क्रेडिट हमारी कितने वर्सों तक रहता है यह क्रेडिट हमारे जो है साथ वर्सों तक उस क्रेडिट को जो है वह अपने खाते में रख सकता थाथ उसको साथ वर्स तक उसमें उसको अपडेट करना हो सकता जिसे बच्चे ने एक साल के बाद अपनी जो है शाठीपेट के बाद में उसको लगा कि दो साल बाद मुझे अभी डिग्री लेनी है तो उसका एक क्रेडिट निश्चित है उसको हम प्रवेश देंगे और उस किया है तो यह बहुत ही महत्पूण है उस विध्धार्टी के लिए और अच्छेमिक क्रेडिट की कुछ करेक्टरिस्टिक्स भी है जिसको हम कह सकते हैं कि हमारे लिए क्यों महत्पूण है यह एक हमको नेशनल लेविल पल जो है फैसिलिटी प्रोवाइड कर आ रहा है क्य ले सकता है प्रवेश ले सकता है एक सब्द आप देखे रहे हैं multi disciplinary subject या multi disciplinary university यह किया है यह एक बिलकुल एक्दम हमारी जो सरकार है, केंद सरकार है, उन्होंने इस बात पर बहुत फोकस किया की एक विध्धार्ति की रूची साइस के साथ सफिजिस, केमिस्ट्री पढ़ता है, लेकिन हो सकता है उसका मुजिक का ज्यान हो, हो सकता है सो कारफटर अप आत नहीं पढ़ सकते थे, या आर्ट का विध्यारती है हो सकता है आर्ट वाले विध्यारती है जो हम पड़ रहे हैं तो बच्चा हो सकता है इसका फिजिक्स बहुत अच्छा है आप एक युनिवस्टी के साथ साथ दूसरी निवस्टी में भी प्रवेश प्राप्त कर सकते हैं और उस प्रवेश के आधार पर हम बच्चे का क्रेडिट घटा करता लें अब यह दूसरा है कि जो बच्चे की जो मॉबिलिटी है वह हो सकता है उसको कुछ समय के लिए उस प यह हमारी जो है ग्रेजविशन लेविल से लेकर के आपकी हायर ले एजुकेशन तक जो है इसको करना होगा तो यह बहुत ही महत्पूर्ण है उसके साथ साथ जो है हमने आप देखते हैं जी पहले विद्धार्थी से जो है परिक्षा ही देता था लेकिन अब उस परिक्ष इसमें एक बड़ा बदलाव आ रहा है आप देखेंगे यह दिस्टेंस एजुकेशन के हम बात करें तो डिस्टेंस एजुकेशन आज अपना छेत्र बढ़ा है आज डिस्टेंस एजुकेशन के माध्यम से हम विद्धार्थी को उसके घर पर बैठ करके जो है उसका करने के लिए उसको सेल्फ मैटरियल वहाँ पर मिल रहा है उसको एक्जांप सेंटर उसके घर के पास मिल रहा है तो यह सारी चीजे जो है अब नियू एजुकेशन पॉलिसी में हो रही है और इसके लिए क्या है जो हमारा अकेडमिक बैंक क्रेडिट हैंगी सारी ग्रेजुविशन की डिग्री लेनी है तो आप ग्रेजुविशन में उसको कम से कम 6 समिश्टर को पास करना होगा क्योंकि अब जो है चौइस बेस क्रेडिट सिस्टम पूरे देश में लागू है प्रतिक युनिवेस्टी को समिश्टर सिस्टम के अधार पर करना है यह समि बैचलर के डिगरी प्रदान कर देते हां दूसरा यह है कि यदि वह सैस्टि करना चाहता है तो हम उसको अगिये 요 किदर के आधार पर करेंगी क्या उसने एक-AB में उसके वाइबा में उसने फिल्ड बर्क में इन सारी चीजों में कहीं ना कहीं इसको छुट गया। वह मादक उसको पूरा करना पड़े है। üsको पूरा करना पड़े है। जहां तक credit system की बात है। क्रेडिट जो है यह अगर बात करें तो यह प्री प्राइमरी एजुकेशन से ले करके हैर एजुकेशन तक है हमारी जो हम बात करें हैरे जो तो यह जो है यह अपना क्लास एट तु then class तक होता है लेविल 4 class 10-12 ये हमारी रही बात 3 primary से ले करके शेकिंडरी education थी अब हम बात करते हैं higher education की तो higher education हमारा कहां से आरम होता है हमारा higher education आरम होता है level 5 से अथाथ level 5 से हम undergraduate जो हमारे course है हमारे certificate program शुरू होता है उसमें first year में जो है उसको या two semester के जो हमने भी बात किया है उसको 40 credit के बाद हम उसको level five में उसको रखेंगे level six की बात करते हैं तो undergraduate diploma जो है वो gain करेगा उसको जो है ये four semester उसको complete करने के बाद हम उसको level six देंगे level six की बाद हम करें तो उसको बैचलर डिग्री में 120 मार्ट करने के बाद बैचलर डिग्री को प्रवाइट की जाएगी लेविल आठ की यदे हम बात करते हैं तो अभी बात हमने किया कि रिसर्च डिग्री अथा बैचलर डिग्री इन रिसर्च में यदे बात करें तो उसको 160 क्रेडिट का उसको करना कंप्लेट करना पड़ेगा दूसरा बहुत सारे विध्यारती ऐसे होते हैं जो हमारी मास्टर डिग्री में प्रिवेश पा जाते हैं लेकिन हो सकता है वो दो समेश्टर के बाद जो है वो क्लास को छोड़ दें या आगे की पढ़ाई जारी ना रख पाएं तो ऐसे बच्चों को क्रेश्ट चालिस क्РЕडिट का कंक्प्लीट करने के बाद STEP 3 सुट क्प्रेदान आगर करने पुन सहे हैं क्रिठी बविध्यारतिक लिए महत्रों हो इसलिए शभी विध्यारती इसमिए क्रेट प्रिवेस्टर करना चाहिा है शभी विश्दहले जो प्रवेश ले रहे हैं उसमें विध्यारती के लिए credit system में अपना account खुलवाना आवती आवश्यक है दुसरा यह है कि जो doctorate degree है वो doctorate degree आपकी 10 में आती है 10 में जो बच्चा जब जो हैं बहुत PhD करेगा अथार वो रिशर्च बर करेगा उसके आधार पर हम उसको PhD की डिग्री प्रदान करेंगे और master degree उन बच्चों के लिए थे credit 9 जिनोंने 4 year graduation with honors in research में किया है ऐसे विद्धिहर्ति को हम जो है master degree में यदि वो प्रवेश लेता तो credit level 9 उसको हम जो है कहेंगे तो यह सारे system एक level बना दिया गया कि आप किस level में इस समय काम कर रहे हैं तो उसी प्रकार से जो है choice based credit system है जिसमें आपने देखा कि बीच में हर course को जो है इस तरह के से design किया गया था लेकिन उसके बाद आप new education हमारी policy आई है new education policy में जो है उसमें compulsory कर दिया गया कि इसको semester system के आधार पर लागू किया जाए इसमें जो हमारी new education policy में जो curriculum है उसके आधार पर बड़ा परिवर्तन देखने को मिल रहा है इश्किल बेस सबसे ज़्यादे focus किया गया है ताकि विधारती जो है अपना education लेने के बाद वह खाली घर पर नए बैठा रहा है अथात अपने परिवार के उपर अपने समाज के पर वो बोज नहां बना रहे तो इस यह क्रेट सिस्टम इसलिए लागू किया गया अब बात करते हैं कि कितने हावर्स को हम जो है theory में देंगे कितने जो है practical में देंगे कितने laboratory में देंगे तो यहां पर जैसे कम से कम एवन हावर्स of theory वन हावर्स of the tutorials या यह जी बोलेंगे टू हावर्स फोर लेवर्रोटरी वार्स फोर वी इन शेमिश्टर अथा तेरे से पंद्रह वीक जो है उसको एक समस्टर के लिए थार्थ 90 टीचिंग डे उसके लिए कमपसरी है एक विध्यारती को यह प्राप्त करने के लिए तो अपनी डिगरी को प्राप्त करने के उसको देनी है यदि वो इतनी फस्थिति नहीं दे पाता तो कहीं ना कहीं उसके क्रेडिट में जो है प्रोब्लम होने की संभाब ना रहेगी तो क्रेडिट सिस्टम जो है यह बहुत ही आज के समय में बहुत महत्पूर्ण है अब इसमें यदि बात हम करते हैं कि जो है उसको मेंगेन मास की है कितना है उसको करते हैं उसी प्रकार से 10 पौइ slips की बात की गई है थैंस स्केल पर बच्चे का रिजल्स तयार के जakस अपर इद आग गयाक. उसको हम 9% का जो है CGP का धारपा उसको credit point हम लोग उसको कहेंगे तो यह बहुत ही महत्पूर्ण है दूसरा एक और हमने इसमें दिया बताया है कि किस तरीके से बच्चा जो है credit system जो है उसमें कर सकता है जिसे माले यह हो सकता है कि बच्चे ने 90 to 100 credit किया है तो उसको 9 point है O से हम उसको outstanding उस बच्चे को हम बोलेंगे दूसरा 80 से 89 80 to 89 अगर उसने किया है तो 8.9 हम उसको बोलेंगे इसको हम कह सकते हैं कि बच्चे ने जो है बहुत excellence students था इसी तरीके से हम 90 से लेकर के 50 60% जो बच्चे ने gain किया उसके मानक के आधार पा हम O E A B या था वो outstanding है वो excellence है वो very good है वो good है या fair है average है उस category के आधार पर उस जो उसने gain किया है उस point के आधार पर खलत उसने जो grade point gain किया उसके आधार पर हम उसका results गोसित करेंगे अथा तो आगे के class में जाएगा next class में जाएगा या यह उसने 33% से मार below 40 से नीची किये तो वो बच्चा जो है इक तर महत्तपून हो गया है आपने देखा कि अभी हमारे देश का जो है एज एजो एजुचेशन betfy है अगर हम अपने इस जो टार्गेट है 26.3 से बढ़ा करके हम इसको 50% करना चाहते हैं यह सब कैसे मुझे लगता है कहीं ना कहीं इस ग्रोज जो रेशियो है जो एजुकेशन का जो रेशियो बढ़ रहा है इसमें शबसे महत्पून भूमी का distance education या distance university के जो open university है इसका बहुत बड़ा रोल होने जा रहा है और इसमें अधिकतर विध्यारती जो है open university के माध्यम से जो है शिक्षा प्राप कर रहे हैं कहीं ना कहीं हर विध्यारती open system की तरफ दोड़ रहा है क्योंकि यहां पर हम earned with education और education with earned की बांग हम लोग इसमें कर र बहुत सारे विश्वधाले लगातार खुल रहे हैं देश में बहुत सारे college खुल रहे हैं जंगे जंगे नेक शंस्थाय खुल रहे हैं इन सब का उदेश से यही है कि हमारे देश का प्रतीक नागरिद शिक्षित हो प्रतीक बालक जो है विध्यारती श्कूलों में enrolled होना क्योंकि हम सब को इसको मेंटेंज करके आगे बढ़ना होगा जिसे सरकार नहीं बहुत सारा प्रियास किया लेकिन हम लोग उसमें 100% सक्षेज नहीं होका है यदि चाहे इस्कूल की बात करें कालिज की बात करें या माध्यमिक स्थर की बात करें तो कहीं ना कहीं वह वह द्धारती के लिए इसलिए बहुत महत्पूर्ण है सबसे पहले तो उसको अपना क्रेडिस सिस्टम में एकाउंट उसको खोलना आधी आवश्यक है क्योंकि इस क्रेडिस सिस्टम के आधार पर ही उसका परिशा परणाम घोशित किया जाएगा उसको जो अंक प्रदान की ज यदि बच्चा उन विश्धाले में प्रवेश लेना चाहता है तो ये उसके लिए क्रेडिट सिस्टम बहुत महत्पूर्ण की उसने क्रेडिट सिस्टम में कितने मार्स क्रापती हैं हो सकता है बहुत सारी उनिविश्टिया ऐसी होती है जो अधिक क्रेडिट को लेते हैं उस बच्चे के पास उतना क्रेडिट होना चाहिए हो सकता है कुछ युद्वेश्टिय जैसे बड़ी उनिविश्टिया है और उसके बाद में वह कुछ ऐसे विश्धाले में जो ग्रामीन चेतर में है या छोड़े राज्यों में वहां पर प्रवेस उसको आसानी से मिलने है लेकिन हाईर एजुकेशन में जो है यदि वह विदेश में फॉरण में या बड़ी उनिविश्टिय में लेना जाते हैं तो क्रेडिट सिस्टम बहुत महत्पूर्ण है मल्टिडिस्प्लेरे की अभी हमने बात आप से किया है यह उसमें मल्टिडिस्प्लेरे बहुत सार विद्धार्ती ऑ div dip Gefühl मानना और हमारी सिस्टम में इस तरीके से जो हमारा अपन ऑपन?!please show वो इस प्रकार से हम लोगों ने तयार किया है हमारे विश्धल्य के शिक्षकों ने तयार किया है तो विद्धार्थी को यह लगेगा ही नहीं कि एक विद्धार्थी जो है कहीं दूर बैठा है अथाद वो कक्सा में नहीं है उस लिए SLM में जो है जब विद्धार्थी पढ करता है उस पढ़ने के आधार पर ही उस बच्चे को यह लग रहा है कि बच्चा खुद प्रश्ण भी कर रहा है और उसकी प्रश्ण का उत्तर भी उस SLM में उसको प्राप्त हो रहा है वो अपना चेक भी कर से जिस तरी के से होते हैं वही हमारे सभी SLM में उपलब हैं उस बच्चा अपना मुल्यांकन भी कर सकता है उस मुल्यांकन के आधार पर वह अपना आंकलन कर सकता है कि मैंने कितना केन कर लिया है मुझे कितना और मेहनत करनी है उस में सारी questions हम लोग इस तरिके से systematic तरिके से करते हैं जिल्दी विधारती हमारा SLM करता है आज हमारे विधारती देश विदेश में बहुत सारे बड़़-बड़े पतोपर हैं प्रफेशनल डिगरी जो मिलती है उसमें रोजगार में जो है मैद्पूर्ण रोल हो रहा है तो यह आज हमने आप से क्रेडिट सिस्टम के बारे में बात किया क्रेडिट के बात में क्या किया क्रेडिट सिस्टम क्या होता है क्यों यह विधारती के लिए बहुत महत्पूर्ण है मैं आप सभी का धन्यवाद अदा करता हूं कि मुझे यहां पर आमंतृत किया बहुत बहुत धन्यवाद थेंक्य कर दो